हाय फ्रेंड, स्वागत है आप ही के चैनल CRICKET FANTASY 11 पर। भाइयों, मैं इस वीडियो में बात करूंगा श्रीलंका वर्सेस इंडिया के बीच तीसरा टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा। भाइयों, मैं इस मैच की आपको तीन ग्रैंड लीग की यूनिक सी टीम क्रिएट करके देने वाला हूं, ताकि आप इस मैच में अच्छी खासी ग्रैंड लीग में रैंक ला सकें। इसी के साथ भाइयों, मैं आपको एक बात और बता देता हूं, आज आपको तीन प्लेयर ऐसे मिलेंगे इंडिया के तरफ से जो भैया ग्रैंड लीग जिता सकते हैं, और भैया एक प्लेयर ऐसा मिलेगा इंडिया की तरफ से जो भैया बिल्कुल फ्लॉप जाएगा, यानी कि दस से बीस रन के मैक्सिमम बनाकर दे सकता है। और भैया इंडिया की तरफ से एक बॉलर ऐसा मिलेगा जो इस मैच में कतई भी विकेट नहीं निकालेगा, और ज़्यादातर भैया वही प्लेयर आपको सभी यूज़र की टीम में खेलता हुआ नजर आएगा, ठीक है। और श्रीलंका की टीम से एक बॉलर आपको ऐसा मिलेगा जो इस मैच में आपको दो या तीन विकेट निकाल कर दे सकता है, और भैया वही आपके ग्रैंड लीग को जिता सकता है। अगर आपको ग्रैंड लीग जीतनी है तो वीडियो को एंड तक देखना, सभी प्लेयर का भैया मैं आपको स्टैट्स बता दूंगा और भैया कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेगा सबके बारे में इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। अगर पहली बार चैनल पर आए हो तो सिंपली पहला चैनल को सब्सक्राइब कर लो और भैया बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करके ज़रूर रखना, क्योंकि हम ऐसी वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। तो भैया विकेट कीपर सेक्शन से पहले प्लेयर बता देता हूँ मैं एस सैमसन की। अगर भैया इस प्लेयर की बात करें तो इम्पोर्टेंट पिक रहेगा। अगर इंडिया की टीम पहले भैया बैटिंग करती है तो वाइस कैप्टनसी के लिए मस्ट पिक रहेगा, ठीक है। इस बात का ध्यान देना, काफ़ी लोग इग्नोर कर रहे हैं, लेकिन भैया प्लेयर बहुत ज़बरदस्त है। एम भानुका की बात कर लेते हैं। देखो लास्ट मैच में सेकंड टी ट्वेंटी में सबसे बढ़िया प्रदर्शन करा था और विकेट कीपरिंग से भी अच्छे खासी पॉइंट दिए थे। देखो भैया एम भानुका को आप देख सकते हो, इतनी भैया पिच स्लो थी, लेकिन भैया स्ट्रगल करते हुए उसने काफ़ी अच्छा रन स्कोर करा। अगर न्यू पिच मिल गई तो भैया काफ़ी अच्छा रन स्कोर दे सकता है ये बंदा, तो इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं बैट्समैन सेक्शन से। शिखर धवन की बात कर लेते हैं, सबसे हाई परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन भैया शिखर धवन इस मैच में ना दस से बीस रन के बीच ही बनाएगा, वरना भैया आउट हो जाएगा, ठीक है ना। या फिर भैया लंबी पारी खेलेगा या दस से बीस रन ही बनाकर देख जाएगा। और ज़्यादातर लोगों का ना भाई यही कैप्टन मिलेगा। मैं दोस्तों कैप्टनसी के लिए इसको सजेस्ट नहीं करूँगा, कैप्टनसी की भी मस्ट पिक बताऊँगा आपको, वीडियो को देखते रहो। ए फर्नाडो की बात कर लेते हैं। अगर भैया इस प्लेयर की बात करें सिक्सटी एट परसेंट सिलेक्शन है, काफ़ी लोग भैया इसको लेकर जा रहे हैं, लेकिन भैया आपको कब लेकर जाना मैं आपको बताता हूँ। अगर भैया पिच नहीं है, बिल्कुल नई पिच है, सेकंड वाली जोन से टी ट्वेंटी खेलेगा, उस पिच पर नहीं हुआ मैच, तो भैया आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, क्योंकि भैया जो नई पिच मिलेगी बैटिंग फ्रेंडली पिच मिलेगी, और भैया ए फर्नाडो आपको अच्छा स्टार्ट दे देगा श्रीलंका की टीम की तरफ से, तो इंपॉर्टेंट पिक बनेगा जब श्रीलंका की बैटिंग आएगी और भैया नई पिच आएगी तभी लेकर चलना, वरना नहीं लेकर चलना है, ठीक है।
डी का मैं इसको दोस्तों सजेस्ट नहीं करूँगा। अब बात कर लेते भैया यहाँ से स्मार्ट बैट्समैन। देखो भैया बिल्कुल स्मार्ट बैट्समैन है दोनों, देवदत्त पार्टिकल और आर गायकवाड़। अगर भैया इन दोनों प्लेयर की बात करें ना, आपको दोस्तों इस मैच में डिफरेंशियल पिक बनेंगे और ग्रैंड लीग भी जिता के आएंगे यही दोनों प्लेयर। देवदत्त पार्टिकल दोस्तों इस मैच में आपको कैप्टनसी के लिए सजेस्ट करूंगा, काफ़ी लोग उसको कैप्टन नहीं बनाकर जाएंगे, लेकिन भैया रिस्क लोगे तभी भैया आपको पैसा मिलेगा ग्रैंड लीग जीतने का। रिस्क लेकर देवदत्त पार्टिकल को कैप्टन बनाना है। और भैया आर गायकवाड़ की बात कर लेते हैं, देखो कब बनाना है इसको, इस टाइम बैटिंग अब इंडिया की फर्स्ट। आर गायकवाड़ को वाइस कैप्टन बनाकर चलना, कब बनाना है मैं बताता हूँ। अगर जब टीम इंडिया भैया सेकंड चेस करे ना, सेकंड चेस करेगी तब इसको वाइस कैप्टन बनाना है। अदरवाइज वाइस कैप्टन किसको बनाना, संजू सैमसन को, अगर इंडिया पहला बैट फर्स्ट करती है और कैप्टन बनाना है डी पार्टिकल को, ठीक है। मैंने आपको बता दिया फर्स्ट टीम के बारे में। डब्ल्यू हसरंगा की बात कर लेते हैं। अगर भैया इस प्लेयर की बात करें, गेम चेंजर प्लेयर होगा। अगर श्रीलंका की टीम पहले पहले बॉल कराती है ना, बॉल फर्स्ट कराती है, तो इसको वाइस कैप्टन बना देना है, ठीक है। इसको वाइस कैप्टन बनाकर चलना अगर श्रीलंका की टीम पहले बॉल कराती है तो। डी सिल्वा को लेकर चलना है, कब लेकर चलना है, इस टाइम श्रीलंका की टीम बैटिंग फर्स्ट करे। अगर सेकंड करती है तो दोस्तों मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, इसकी जगह मैं बॉलर बताऊंगा आपको किसको लेकर चलना है। नीतीश राणा इतना बढ़िया है नहीं भैया, बाकी प्लेयर मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, केवल भैया दो ही प्लेयर ऐसे हैं, इन प्लेयर के बारे में मैंने आपको बता दिया है। डी सिल्वा कब लेकर चलना है, इस टाइम बैट फर्स्ट करे श्रीलंका की टीम, सेकंड करे मत लेकर चलना। बॉलिंग के बारे में बता देता हूँ, देखो मैं बता रहा आपसे सबकी टीमों में ये दो प्लेयर मिलेंगे आपको, बी कुमार, भुवनेश्वर कुमार सभी की टीमों में मिलेगा, लेकिन भैया आपको मैक्सिमम एक ही विकेट निकाल कर दे सकता है ये बंदा इस मैच में। विकेट किसका निकालेगा मैं आपको एक बात और बता देता हूँ, या भानुका का निकालेगा बैट्समैन सेक्शन से, ठीक है, या इसका विकेट निकालेगा ये, या फिर भैया ए फर्नांडो का निकालेगा, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ केवल इन दो ही बैट्समैन का विकेट निकाल कर देगा ये, वरना भैया कि अदरवाइज किसी का भी विकेट नहीं निकालेगा, ठीक है। तो अगर भैया लेकर जाना तो इन दोनों ही प्लेयर के एक, एक भैया एक प्लेयर ड्रॉप करके चलना है। मैंने आपको बता दिया, अगर न्यू पिच है तो ही लेकर चलना है, अदरवाइज इसको ड्रॉप कर देना है, इसका ही विकेट भुवनेश्वर कुमार लेकर जाएगा, ठीक है, केवल एक विकेट। डी चमेरा को लेकर चलना, डेथ ओवर बॉलिंग डालेगा, ठीक है, काफ़ी लोग इसको छोड़ कर जाने लगे। अब मैं बताता हूँ इंडिया की तरफ से तीन बॉलर मैंने आपको बताए थे भैया, तीन बॉलर ऐसे मिलेंगे जो आपको इस मैच में ग्रैंड लीग जीतेंगे, और एक बॉलर श्रीलंका की तरफ से ऐसा मिलेगा जो डिफरेंशियल पिक के कारण आपको ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक लाएगा। कुलदीप यादव, देखो मैं बताता हूँ आपको एक फास्टर लेकर चलना, सी सकरिया, ये भैया आपको ज़रूर लेकर चलना, केवल चौदह परसेंट सिलेक्शन है, इस मैच में काफ़ी ज़्यादा विकेट निकालेगा ये, मैं बता रहा हूँ भाई आपको दो या तीन विकेट निकाल कर देगा। इंडिया की तरफ से दो वो दो स्पिनर ऐसे लेकर चल रहे हैं जो भैया आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे। आपको तीन स्पिनर मिलेंगे, आठ चार चक्रवर्ती और कुलदीप यादव, ठीक है। देखो अब मैं बताता हूँ यहाँ से भुवनेश्वर कुमार को मैं सजेस्ट नहीं करूँगा, केवल भैया एक ही विकेट निकाल कर देगा। कुलदीप यादव की बात कर लेते हैं, लेकर जा सकते हो, ठीक है। मैंने आपसे बताया केवल दो ही स्पिनर लेकर चलना, आप दोनों को इसे भी चूज कर सकते हो। इसरो उड़ाना, ये आया भैया गेम चेंजर प्लेयर।
अगर इस मैच में खेलता है बंदा तो भैया गेम चेंजर प्लेयर बनेगा इस मैच के लिए। केवल सात परसेंट सिलेक्शन है भैया इस मैच में दोस्तों। मेरे अंदर से आवाज़ आ रही है, विकेट निकाल कर देगा ये दो, ठीक है। काफ़ी लोग छोड़ कर जा रहे हैं, यही भैया आपको मैच जिताएगा। ये धनंजय को ट्राई कर सकते हो, ठीक है, स्मॉल लीग की टीम में। अब मैं बताता हूँ कौन स्पिनर लेकर चलें, राहुल चार, वरुण चक्रवर्ती और सी चकरिया, ठीक है। तीन प्लेयर ऐसे मिलेंगे इंडिया की तरफ से जो आज सबसे ज़्यादा विकेट निकालेंगे इस मैच में। अब दोस्तों आपको राहुल चाहर अगर इंडिया की टीम बॉलिंग फर्स्ट कराती है तो वाइस कैप्टनसी के लिए मस्ट पिक रहेगा, या दोस्तों सी सकरिया सेकंड बॉलिंग कराती है तो सी सकरिया रहेगा, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने अभी बता दिए हैं आपको। अब मैं बताता हूँ दोस्तों टीम का प्रीव्यू। ये भैया मेरे नंबर एक की टीम रहने वाली है, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। यहाँ से मैंने भुवनेश्वर कुमार को ड्रॉप कर दिया है, ठीक है। कैप्टन बनाया डी पार्टिकल को, वाइस कैप्टन किसको बनाया, आर चाहर को। देखो भैया नंबर एक की टीम है हमारी। अगर इंडिया की टीम पहले बैटिंग करती है तो जी डी पार्टिकल हमारा रहेगा। राहुल चाहर भैया हमारा बॉलिंग सेकंड कराती है तो इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, स्पिनर फ्रेंडली पिच है और एक दो विकेट निकाल कर दे सकता है, ठीक है। अब मैं बताता हूँ दोस्तों सेकंड टीम के बारे में। ये भैया मेरी सेकंड टीम रहेगी। अब मैं बता देता हूँ, देखो मैंने यहाँ संजू सैमसन और भानु को दोनों को तो भैया मैं लेकर चलूँगा ही। शिखर धवन, आर गायकवाड़ और डी पार्टिकल। डी पार्टिकल मेरा कैप्टन इस मैच में रहेगा ही हंड्रेड वन परसेंट। मैं दोस्तों इसको नहीं निकालूंगा, चाहे चाहे फाइनल टीम मेरे टेलीग्राम पर आए ना आए, लेकिन भैया डी पार्टिकल कैप्टन रहेगा। वाइस कैप्टन मैंने किसको बनाया यहाँ पर, डब्लू हासिरंगा को। क्यों बनाया, अगर श्रीलंका की टीम पहले बॉल फर्स्ट कराती है ना तो आपको डब्लू हासिरंगा को ही वाइस कैप्टन बनाना और किसी को नहीं देखना, अपनों केवल इसको ही देखना है। और यहाँ से मैंने क्या करा, यहाँ से मैंने डी चमारा को ड्रॉप करा और इसे उड़ाना को लिया। क्यों लिया, श्रीलंका की टीम बॉल फर्स्ट कराएगी, काफ़ी लोग इग्नोर करेंगे, लेकिन भैया मैं इसको ज़रूर लेकर चलूँगा, डी चमारा को ड्रॉप करूँगा, ठीक है। अब बताया तो दोस्तों अपनी सेकंड थर्ड टीम की, ठीक है। थर्ड टीम भैया मेरी ये रहने वाली है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। शिखर धवन भैया, मैंने भानुका को ड्रॉप करा। क्यों करा, क्योंकि भैया यहाँ पर मैंने आपसे बताई थी ए फर्नाडो या भानुका, आपको एक प्लेयर चलेगा, ठीक है। ए फर्नाडो को मैंने क्यों ले लिया, क्योंकि भैया यहाँ पर भुवनेश्वर कुमार ने विकेट ले लिया, ठीक है। भानुका का ले लिया तो ए फर्नाडो हमारा ओपन करेगा तो अच्छा खासे रन देगा। गायकवाड़ ले लिया, डी पार्टिकल ले लिया, शिखर धवन, डी सिलेबल लिया, डब्ल्यू हासिरंगा, चमेरा, राहुल चार, चक्रवर्ती और सकरिया। ये भैया देखो तीन प्लेयर तो मेरे इंपॉर्टेंट रहेंगे इंडिया के तरफ से, तरफ से, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन से तीनों प्लेयर को मैं जरूर लेकर चलूँगा हर कोई इसी टीम में। केवल भैया एक ही प्लेयर चेंज करूँगा, वो मैंने डी चमेरा करा है, पहले मैंने भुवनेश्वर करा, फिर भैया मैंने इसरो उड़ाना करा। देखा मैंने तीनों प्लेयर चेंज कर ले। कैप्टन मैंने अब बनाया राज ऋतुराज गायकवाड़ को। क्यों बनाया, इंडिया की टीम चेस करेगी तो भैया मैंने ज़रूर इसको कैप्टन बनाऊंगा। अगर चेस करेगी ना तभी बनाना, अदरवाइज भैया इसको मत बनाना। अगर इंडिया की टीम बैट फर्स्ट करे डी पार्टिकल, और बैट फर्स्ट करते हो संजू सैमसन को वाइस कैप्टन बना देना है। श्रीलंका की टीम भैया पहला बॉलिंग कराए तो डब्ल्यू हासिरंगा को बना देना वाइस कैप्टन। अब मैं बताता हूँ दोस्तों वाइस कैप्टन किसको बनाना है। अगर भैया इंडिया की टीम चेस करेगी ना तो यह आर गायकवाड़ मस्ट पिक रहेगा, और चेस करते हुए बॉलिंग भैया इंडिया पहला बॉल कराएगी तो एस सकरिया प्रेफरेंशियल पिक बनेगा इस मैच में आपको ग्रैंड लीग जिताने के लिए। वाइस कैप्टन बनाया मैंने।
तीन बॉलर ऐसे मिलेंगे इंडिया की तरफ से सबसे ज़्यादा विकेट निकालेंगे, यही तीन बॉलर आपको इस मैच में ज़्यादातर विकेट निकाल कर दिखाई दे देंगे, तो इनको जरूर लेकर चलना है। आपको कैसी लगी भैया तीनों टीमें मैंने आपको बता दिया। नंबर एक टीम हमारी ये स्क्रीनशॉट ले सकते हो, सेकेंड टीम भैया ये है हमारी, इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो, थर्ड टीम भैया हमारी ये है, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी तो यार लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके जरूर जाना, ऐसी वीडियो भैया हम आपके लिए लाते रहेंगे।